अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome to a fresh episode of TransformPakistan. हम लोग पिछले uh, कुछ महीनों से बात कर रहे हैं ट्रांस फैट्स के हवाले से, उसके जो हमारी हेल्थ पे इम्पैक्ट है uh, उसके हवाले से और uh, इस हवाले से कि ये जो एक बहुत मुज़िर चीज़, एक इनफैक्ट हम अक्सर इसके लिए जहर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जो हमारी खुराक में आम पाया जाता है, trans industrially produced trans fat, इसको रेगुलेट किस तरह किया जाएगा, कब किया जाएगा और जो अर्जेंसी है इसकी रेगुलेशन की उसके हवाले से। What we love is that जो हम बहुत ज़्यादा एक्चुअली इन्जॉय भी कर रहे हैं और अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, uh, जो आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, जो आप लोगों की इनपुट आ रही है, and the fact that this podcast is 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 making more people aware of what industrially produced trans fats are and why they have no business being in our food. आज की जो कॉन्वर्सेशन है उसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं doctor SABA AMJAD, who is the CEO of Heartfile. Heartfile, जब हम ट्रांस फैट्स की, अगरचे as the name of the organization, the huge wonderful profile of the organization suggests, Heartfile का बहुत सारी पब्लिक हेल्थ के एस्पेक्ट्स पे उनकी नज़र है, उनका बहुत अरसे से दहाइयों का काम है स्पेसिफिकली। um, लेकिन अगर हम ट्रांस फैट्स के हवाले से बात करें तो अगेन uh, बहुत सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं हार्ट फाइल के um, इस सब्जेक्ट को मंज़र आम पे लाने पर के हवाले से, एंड then बहुत कंसिस्टेंटली हुकूमत के साथ, सिविल सोसाइटी के साथ इसकी रेगुलेशन पे काम करने के हवाले से। Doctor Saba, thank you so much for your time. We know you're a very busy person and you've made time and we're very very grateful. So further ado के बगैर अगर आपकी इजाज़त हो तो we can jump right into the questions. All right doctor Saba, एक चीज़ जो uh, बहुत खटक रही है वो ये है कि 2023 की डेडलाइन थी, डब्ल्यू एच ओ ने ग्लोबली रखी थी कि इंडस्ट्रियली प्रोड्यूस्ड ट्रांस फैट्स या I T F एज़ उनको uh, इस तरह तमाम ममालिक को रेगुलेट करने की ज़रूरत है कि ग़िज़ाई ज़राए में वो दो फ़ीसद से ज़्यादा ना पाए जाएँ। अनफॉर्चुनेट ये है कि पाकिस्तान ने कुछ पार्शल तो अगरचे चलें इनकरेजिंग भी है ये चीज़ कि हमने कुछ पार्शल रेगुलेशन तो हम ला पाए, लेकिन जो एक ओवरऑल अम्ब्रेला रेगुलेशन चाहिए थी to protect our food sources from I T F As, unfortunately वो नहीं हो पाया, so we missed that deadline. थोड़ा सा हम आपके साथ आपसे जानना चाहते हैं कि इस मिस्ड डेडलाइन के पाकिस्तान के पब्लिक हेल्थ इंडिकेटर्स पे क्या इम्पैक्ट है और इसके अलावा जो इम्प्लीकेशंस आप फोरसी करती हैं as someone who has led this conversation from the front for the last so many years. So we'd love to learn from you कि ये डेडलाइन मिस करने के बेसिकली इम्प्लीकेशंस क्या हैं Pakistan के लिए।
Thank you, Ariba, for providing this opportunity and thank you for the such nice words about Heartfile का work जो हम करते हैं। So let me quickly walk you through what my organization does. Normally, 1998 से, as the name suggests, we have been working in NCDs, which are non-communicable diseases, and especially which includes cardiovascular diseases, diabetes, cancer, and all uh, non-communicable other diseases. तो हम लोगों ने जब काम शुरू किया 1998 में, 2003 में हमने नेशनल एक्शन प्लान बनाया NCDs का। 2018 में ये जब ट्रांस फैटी एसिड सामने आए तो WHO ने जो एक रोड मैप दिया known as replace heart file को विद गवर्नमेंट, ये हम we thought के we should do, हम we should take up this issue and start working on it. तो रिप्लेस पैकेज जो कि एक रोड मैप है WHO का, जो कि सारी ऑल कंट्रीज भी फॉलो करती हैं। रिप्लेस is an acronym जिसमें आर ई का मतलब है कि आप रिव्यू करें सारे आपका जो लैंडस्केप है, आपका जो डाइटरी सोर्सेज हैं टीएफए से, क्योंकि I have listen to जो आपके पॉडकास्ट हैं उसमें मुझे I know के people now know what are trans fatty acids, कैसे फॉर्म होती हैं। तो हमने 2018 में भी initiated the process by looking at the landscape क्या है इस टीएफए का। उसके बाद फिर जब ये सब हो गया तो हम लोगों ने बाकी अब रिव्यू था, फिर इसको हमने प्रमोट करना था कि जी आप रिप्लेसमेंट इंडस्ट्रियली जो इसकी अच्छी हेल्दियर ऑप्शंस हैं उनको प्रमोट करें, ये रोड मैप कहता है। फिर वो कहते थे कि जी आप इसको लेजिस्लेट करें, रेगुलेट करें, हाइब्रिड हाइब्रिड अप्रोच लें या जो भी whatever legislation you want to do, तो वो आपको करनी थी। फिर आपको असेस करना था कि लोगों में ट्रांसफैट को मॉनिटर करना फूड में, जो हमारी अभी तक Pakistan में फूड सप्लाई में ट्रांस फैट की ओरिजिनल हम भी हम प्रॉक्सी इंडिकेटर से मालूम करते हैं कि जी तेल बहुत हम यूज कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल ट्रांस फैट कितना है वो असेसमेंट भी रोड मैप में है, which we should be doing, Pakistan इसमें करेगा। फिर एक क्रिएट सी जो उसका वर्ड था रिप्लेस का, उसमें था कि आप क्रिएट अवेयरनेस करें, इसके लिए डिमांड जनरेशन करें, इसकी प्रॉब्लम को हाईलाइट करें। ये हम सब आपके समेत हम सब ये कर रहे हैं। फिर आपको लास्ट जो ई है इसका वो इन्फोर्स है कि आपने जो एक स्टैंडर्ड रेगुलेट कर लिया उसको you have to see as a civil society with government के वो इन्फोर्स हो और उसको कैसे उसकी इन्फोर्समेंट को आप हेल्प कर सकते हैं। ये तो वो था कि जी रोड मैप क्या है। अब जब स्टार्ट हुआ, जब 2018 में गवर्नमेंट WHO ने कहा और गवर्नमेंट इसकी सिग्नेटरी थी कि okay we will work towards eliminating trans fatty acids from Pakistani food chain by 2023। अब ट्वेंटी, अब यू नो हम अब 24 में आ गए हैं। अब 2023 तक हमने वो जो बेस्ट प्रैक्टिस WHO recommend करता था विच वो, वो हम अचीव नहीं कर सके। Although there have been significant progress, we all know, आपने पिछले पॉडकास्ट में भी बताया कि पाकिस्तान ने कुछ स्टैंडर्ड्स में, फूड स्टैंडर्ड्स में इसको WHO के बेस्ट बाय को स्टैंडर्डाइज किया है, चेंजेस आई हैं, और वो कैसे हुई वो भी हम बाद में शायद आप if you would like to know हम बताएंगे। लेकिन जब ये हो गया तो जो बेस्ट, और उसकी वजह से जब हम having no standard initially to a less restrictive standard country which is not a best buy, उसमें डाल दिया। अब जब उसमें डाला उसकी इम्प्लीकेशंस, अब we miss the deadline, अब टू 2024 है, अब व्हाट उससे क्या इम्पैक्ट हुआ उसमें देखें पब्लिक हेल्थ जो कि न्यूट्रिएंट ऑफ कंसर्न्स हैं, जैसे अभी अब we are talking about iTFA, वो अब फूड सप्लाई में अवेलेबल है। अब जिसमें हमने किया वो तो बहुत अच्छी चीज है, उसको हमने स्टैंडर्ड बना लिया, अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन को हम देखेंगे कैसे करना है। लेकिन जो नहीं किया उसकी वजह से ऐसा हो रहा है कि unsafe food consumption is going on. आप मार्केट में जाएं, रिटेलर में जाएं, वो आपकी कंजम्पशन चल रही है। आपकी न्यूट्रिशनल गाइड, क्योंकि बेस्ट पॉलिसी नहीं है, आपकी न्यूट्रिशनल गाइडलाइंस नहीं है, आपको क्या खाना है, क्या पीना है, कितना iTFA है, कहाँ पे है, अब लेबलिंग की बात भी अब आ रही है iTFA के साथ, तो ये सब चीजें न्यूट्रिएंट ऑफ कंसर्न्स जो हैं उनके ऊपर ये लागू होंगी। इसके अलावा आपको पता है अगर आप लेस फूड ही गलत ले रहे हैं तो आपके हेल्थ रिस्क जो हैं वो आपके बढ़ेंगे। आपके सिर्फ, सिर्फ iTFA नहीं है, आपकी सॉल्ट, शुगर, बाकी चीजें भी हैं, और आपका क्रॉनिक डिजीजेस जो हैं जिसमें ओबिसिटी है, आपका डायबिटीज है, जिसका आप लोगों को भी आपने जिक्र किया हुआ है कि 33 मिलियन पीपल फ्रॉम 20, जब 19 मिलियन थे 2019 में, लास्ट ईयर जब डायबिटीज का हुआ तो 33 million. Look at the jump. The reason SSBs, TFAs and हमारे बाकी जिस की हम ग़िज़ा ले रहे हैं, इम्बैलेंस्ड और डाइट्स जो हम ले रहे हैं। इसके अलावा हमारा जो वल्नरेबल पॉपुलेशन है, बच्चे हैं, उन पे इसका इम्पैक्ट बहुत ज्यादा होगा अगर हम इसकी रिपरकशंस को ना देखें अभी। इसके अलावा इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस, आपको पता है हम लोगों ने एक रिसर्च और की थी, we wanted to know what are the cost effective benefits. हमने पूरी स्टडी है हार्ट फाइल की वेबसाइट पे है, गवर्नमेंट उसको ओ करती है कि जी द कॉस्ट ऑफ रिप्लेसमेंट्स जो है दे ओवर राइट कि आपको क्या चीज जो है वो बेस्ट उसमें आएगी। मतलब आप ये करें कि एक कंसिडरेबल एविडेंस सजेस्ट ये करता था कि आपकी जो हेल्थ और इकोनॉमिक बेनिफिट्स है ना टीएफए रिप्लेसमेंट से, they far outweigh the private cost to PHA industry, जो कि इंडस्ट्री जो क्लेम करती है ना कि जी हमारी बहुत इस पे कॉस्ट इन्वॉल्व है, तो आपके इकोनॉमिक और हेल्थ कॉस्ट जो आपकी by the years of life loss to mortality, premature mortality due to TFA, उसको उसका इम्पैक्ट अगर आप टीएफए को रिप्लेस करते हैं with healthier substitutes is far more than that. So the evidence हमने वो भी क्रिएट किया, आपको पता है इकोनॉमिक का। और फिर लास्ट जो एक पब्लिक को भी एक ट्रस्ट होता है ऑर्गेनाइजेशन से, जब आप एक P S Q C S D जो मोस्ट के अंदर आती है, ministry of science and technology का, उनका भी एक जैसे कहते हैं ना पब्लिक को एक इंटरेस्ट, वो एक आपका कॉन्फिडेंस लेवल आपका शटर होता है कि अच्छा यार हमारे उसमें मुल्क के लिए कोई अच्छी पब्लिक हेल्थ की सेफ्टी के लॉज जो हैं वो नहीं बन रहे, दुनिया में बन रहे हैं तो हमारे नहीं बन रहे, तो आपका कॉन्फिडेंस भी शटर होता है। तो मैं सम अप में ये कहूँ तो कॉन्सिक्वेंसेस जो है ना, जो इमीज एक अगर आप नहीं बेस्ट प्रैक्टिस पे जाएंगे तो उसमें इमीडिएट डिजीज रिस्क से लेके आपके जो आप ये कह लीजिए कि जो ब्रॉडर आपका जो इंड्योरिंग इफेक्ट्स होंगे वो बहुत ज्यादा हैं। तो आपको अभी भी टाइमली और इफेक्टिव रेगुलेशंस लाने पे काम करना बहुत जरूरी है, जो कि अभी हम कर रहे हैं। Although we have missed the deadline, but not all is lost. We need to move forward और बाकी एरियाज को भी कवर करें इसके अंदर अब जो बेस्ट प्रैक्टिस WHO कहता है।
Thank you so much Doctor Saba, that was a wonderful round up. आपने जिस तरह से uh, ये प्रोग्रेस एंड चैलेंजेस सबको ट्रेस किया है, very grateful for the way you you know you put everything together. एक चीज़ जो आपकी बात से <clears throat> मेरे जहन में um, आ रही है वो है इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस के हवाले से। Um, हम नंबर टू पे W H O EMRO region में in terms of iTFA consumption हैं, लेकिन हमसे जो ऊपर था इजिप्ट, uh, अच्छी बात ये है, बड़ी इंकरेजिंग बात ये है कि the country that had the highest consumption in the WHO EMRO region, recently Egypt has been able to you know put a regulation through. क्या इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस पे हमारी नज़र जाती है um, जो आप चाहेंगी कि उनको हाईलाइट भी करें uh, हमारे सुनने वालों के लिए, और हुकूमत को जिन केस स्टडीज़ पे नज़र रखने की ज़रूरत है जिससे हम सीख सकते हैं और जो Pakistan के अंदर एक मुफस्सिल रेगुलेशन का प्रोसेस है उसको एक्सेलरेट कर सकते हैं?
जी, thank you Areeba for this question. देखिए, इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस एविडेंस है। इजिप्ट की आपने बात की, uh, हम लोगों ने जब एनालिसिस शुरू किया तो लिटरली इजिप्ट हम सेकंड थे एमरो रीजन में जहाँ पे पाकिस्तान प्लेस किया गया है। It is not South Asian countries, the EMRO region जो डब्ल्यू एच ओ का आता है, उसमें हम सेकंड हाईएस्ट थे इजिप्ट के बाद। और वी वर थिंकिंग, और ये अभी का एनालिसिस नहीं है, this was when we did it in 2019, तो 19 से 2022 तक हम उसी तरह चल रहे थे, हम भी रेगुलेशंस की बात कर रहे थे, इजिप्ट भी रेगुलेशंस की बात कर रहा था। इजिप्ट ने 2023 में, बल्कि रादर 2022 के एंड में रेगुलेशन लाई और उन्होंने इंडस्ट्री को एक साल दिया so that they meet the deadline of 2023। So उनका वो बेस्ट प्रैक्टिस में इजिप्ट का नाम आ गया। और मैं लेट मी ऐड कि अब more than when the initial W H O ने जब स्टार्ट किया था उस वक्त से अब तक half the world is now been covered by safe practices, iTFA practices. तो हम लीस्ट रिस्ट्रिक्टिव में है, we need to move to best practice. अब क्या किया जाता है, देखिए इसमें आपका कोई, it is not one rule which fits all. उन्होंने कहा कि आपने टू ग्राम्स, डब्ल्यू एच ओ ने ये कहा और एविडेंस की बेस्ड पे कहा कि two grams of hundred पर हंड्रेड ग्राम्स ऑफ फैट्स आपका होना चाहिए। हम लोगों ने एनालिसिस किया पाकिस्तान में, पता चला कि हाँ हमारा तो सोर्सेज लोकल ही है, बनास्पति घी जैसे है जो कि बहुत ज्यादा iTFA इनरिच्ड है। और आपको पता है बनास्पति घी क्यों इस्तेमाल होता है, क्योंकि वो ग्रेनुलर है, हमारा टेस्ट उस पर डेवलप हुआ हुआ है। पहले हम देसी घी लेते थे, देसी घी से हम डेयरी प्रोडक्ट से हम बनास्पति घी पे शिफ्ट हुए, ग्रेनुलर है वो और उसकी शेल्फ लाइफ ज़्यादा है, इसलिए रिटेलर्स उसको यूज़ करते हैं। तो सारी दुनिया में जहाँ जहाँ ये पार्शियल हाइड्रोजनेशन ऑफ ऑयल हो रही थी, एविडेंस ने ये कहा कि आप या तो रेगुलेट करें, रेगुलेशन, या आप एक हाइब्रिड अप्रोच रखें विच सेज कि आप हाइब्रिड का मतलब है कि आप दो करें, आप पहले आप जो रेगुलेशन करें और साथ ही आप पीएचओ बैन की तरफ भी जाएं। पाकिस्तान में आपको पता है हम अब ऑयल ले रहे हैं, चाहे वो पाम ऑयल है चाहे वो दूसरा ऑयल है, उसमें ये लोग जब हाइड्रोजनेशन इंडस्ट्री करती है, that is adding hydrogen to that और it solidifies it. जब वो सॉलिडिफाई करता है तो वो उसमें ट्रांसफैट्स आ जाते हैं। अब देयर आर, अब आप शायद मेरा ख्याल है ये बाद में बात होगी कि वो how can we replace it, लेकिन मैं आपसे ये कहूंगी कि कंट्रीज ने ये करके दिखाया है। 2003 में ये स्टार्ट हुआ था, ये जो हमारी पिछली सेंचुरी में ये बनास्पति घी की प्रोडक्शन शुरू हुई। 2003 में Denmark was the first country जिसने ये मालूम किया कि नहीं, इसकी वजह से एनसीडीज का सीवीडी का फैक्टर जो है, दैट इज दी आपकी हार्ट रिलेटेड जो है डिजीजेस, सेरेब्रोवास्कुलर डिजीजेस जो हैं, वो आपकी इसकी टीएफए की इंटेक की वजह से हो रही है। तो उन्होंने क्या किया कि मिनिस्टर आपकी गवर्नमेंट के साथ civil society, academia and other all relevant stakeholders got together and decided कि हम इसको एक लिमिट में लाएंगे।